राधे राधे दोस्तों, आज की हमारी Swastik khana रेसिपी है पावभाजी।पावभाजी बनाने के लिए हम सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम डालेंगे तेल। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद हम डालेंगे दो चुटकी हींग और साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच राई और एक चम्मच जीरा और तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। सभी को अच्छे से हम तड़का लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन बड़े टमाटर बारीक कटे हुए और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और हमने यहाँ लिया है दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हमने यहाँ पर ली है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच साबुत धनिया और नमक, जो कि हमने लिया है स्वादानुसार। अब हम मसाले को अच्छे से मिक्स करते हुए मसाले को पूरा अच्छे से हम पका लेंगे। दो से तीन मिनट में हमारा मसाला जो है वो अच्छे से पक जाएगा। हमें मसाले को बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाते रहना है और इसे बीच-बीच में अच्छे से चलाते रहना है। मसाले को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। हमारा मसाला जो है वो अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी मटर दाने और साथ ही अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और हमने यहाँ पर ली है एक कटोरी बारीक कटी गोभी और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कटोरी बारीक कटी पत्ता गोभी। अब हम सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में हम इसे ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर जो है हम इसे अच्छे से आठ से दस मिनट तक पकाते रहेंगे और बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे और चलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी सारी सब्जियां जो है वो अच्छे से पक चुकी है। अब हमने यहाँ पर लिए हैं पाँच मीडियम साइज के उबले हुए आलू, जिन्हें हमने अच्छे से कट कर लिया है। अब हम यह डाल देंगे और सभी को फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और फिर से इसे अच्छे से चलाएंगे और एक से दो मिनट बाद में हम एक मैशर लेंगे और मैशर की सहायता से हम अच्छे से इसे मैश कर लेंगे ताकि सारी सब्जियां जो है हमारी भाजी के लिए अच्छे से मैश हो जाए। तो हमें इस तरीके से सब्जियों को मैश कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी भाजी जो है वो अच्छे से मैश हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी और पानी डालने के बाद में हम इसे अच्छे से उबाल लेंगे। जब हमारी भाजी में अच्छे से उबाल आ जाए तब हम इसमें एक चम्मच जो है पावभाजी मसाला डालेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और बस हो गई हमारी भाजी तैयार। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। भाजी तैयार होने के बाद में हम पाव को तैयार कर लेते हैं। तो हमने पाव लिए हैं और उनको हमने अच्छे से बीच में से कट कर लिया है और अब हम यहाँ तवा लिया है और तवे पर हम डालेंगे घी और अब पाव रख के इन्हें उलट पुलट करके हम दोनों साइड से अच्छे से इन्हें सेक लेंगे। हमें पाव को अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लेना है। हमने पाव को दोनों ओर अच्छे से सेक कर जो है वो रेडी कर लिया है। तो हमारे पाव जो हैं वो अच्छे से रेडी हो चुके हैं।
अब हम भाजी में अच्छे से बारीक कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा पनीर डाल देंगे और थोड़ा सा क्रीम डाल करके इससे अच्छे से गार्निश कर देंगे। आप भी एक बार इस तरीके से पावभाजी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप भी खाएं और सबको खिलाएं। अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching. Please like, share and subscribe. Okay bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा।